আজকেই Doubtnut অ্যাপ ডাউনলোড করুন। ডাউটনাটে আপনি ক্লাস 6 থেকে ক্লাস 12-এর ম্যাথস, Physics, Chemistry আর বায়োলজির সমস্ত ডাউটের সমাধান পাবেন, তাও আবার বাংলাতে। ব্যাস আপনার প্রশ্নটার ফটো তুলুন, ওটাকে ক্রপ করুন, আর তখনই ভিডিওতে এটার সমাধান পান। আর এই ধরনের আরও ভিডিও দেখার জন্য Doubtnut বাংলা ইউটিউব চ্যানেলকে সাবস্ক্রাইব করুন।
यहाँ पे जो मेरा क्वेश्चन है कह रहा है 600 picofarad capacitor is charged by 200 volt supply. तो एक 600 पिकोफैरेड का मेरा CAPACITOR है, इसको मैंने चार्ज किया है 200 की supply से, मतलब इसके अक्रॉस 200 वोल्ट का बैटरी या कुछ भी किसी भी तरीके से 200 वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस लगा दिया है ना। अब ये कह रहा है it is then disconnected, तो इसको बैटरी से ही कनेक्ट किया था 200 वोल्ट की, ये 200 वोल्ट की थी, तो इसके अक्रॉस 200 वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस ये बैटरी दे रही थी, ठीक है। अब ये अगर इसको डिस्कनेक्ट कर दिया है from the supply and it is connected to another uncharged 600 picofarad capacitor. तो इसको यहाँ से डिस्कनेक्ट करके इसको इसी के जैसे एक और CAPACITOR, मतलब 600 पिकोफैरेड के एक और CAPACITOR से इसको जोड़ दिया है, ठीक है। ये पता है अपन को, है ना। अब क्या ये कह रहा है, how much electrostatic energy is lost in the process. तो इसमें कितनी एनर्जी लॉस हुई है ये पूछ रहा है ना। तो यहाँ पे पहले अपन निकाल लेते कि इस पे चार्ज कितना था। तो जो मान लो यहाँ पे अगर Q charge था पहले, यहाँ Q यहाँ माइनस Q, तो Q क्या आ जाएगा, Q equal to C वाले फॉर्मूले से जो अपने Q की वैल्यू आ जाएगी, ये क्या आ जाएगी 200, C क्या है 600 पिकोफैरेड, मतलब 600 इंटू 10 की पावर -12 फैरेड इंटू V कितना है 200। तो Q की वैल्यू क्या आ गई अपने पास 12 इंटू 10 की पावर 4 इंटू 10 की पावर -12, तो इंटू 10 की पावर -8 कूलम, ये आ गई अपने पास चार्ज की वैल्यू, ठीक है। अब बाद में जब इसको यहाँ से मैंने डिस्कनेक्ट करके यहाँ कनेक्ट कर दिया है, तो यहाँ पे क्या होगा कि चार्ज रीडिस्ट्रीब्यूट होगा। तो यहाँ पे मान लो यहाँ पे इस पे कुछ Q charge आ जाता है ना, या फिर मान लेते हैं कि कुछ Q charge यहाँ से फ्लो कर गया यहाँ, तो यहाँ पे Q minus Q charge आ गया, यहाँ minus of Q minus Q charge आ गया, और इस पे Q charge आ गया, ठीक है। यहाँ से Q charge flow कर गया। और एक कॉमन बात रहेगी कि इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस जो है दोनों के अक्रॉस सेम रहेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या होगा कि चार्ज तो जो पहले Q था वही रहेगा, तो वो तो है ही, अपन ने मान लिया है, ठीक है। और यहाँ पे जो पोटेंशियल है वो दोनों के अक्रॉस सेम रहेगा, है ना। चार्ज तो यहाँ पे अपन का टोटल Q ही है, है ना। तो ये पोटेंशियल कितना होगा अगर मैं इस चार्ज के टर्म्स में लिखूँ तो V जो होगा Q equal to CV वाला फॉर्मूला होता है, तो जो V होगा वो क्या होगा Q by C, है ना। तो इस वाले CAPACITOR में अगर लगाएंगे तो V कितना आ जाएगा, तो उस पर चार्ज कितना है Q minus Q by capacitance 600 picofarad into 10 की पावर -12 है, ठीक है।
और नीचे वाले CAPACITOR में लगाएंगे तो अभी भी उसका V potential है, तो ये किसके बराबर आ जाएगा, Q by 600 into 10 की पावर -12। तो ये दोनों इक्वल है, तो यहाँ से अपन सीधे सीधे Q की वैल्यू निकाल लेंगे। तो ये दोनों इक्वल हैं, तो यहाँ से क्या मिल रहा है, Q minus Q by 600 into 10 की पावर -12 equal to Q by 600 into 10 की पावर -12। तो यहाँ से ये कैंसिल, तो Q की वैल्यू क्या आ गई, 2Q के बराबर। तो यहाँ से स्मॉल q क्या आ गया मेरे पास, Q by 2। तो मतलब यहाँ पे जब ये चार्ज हो, मतलब ये जब फुल्ली चार्ज हो जाएंगे दोनों CAPACITOR, मतलब एक फुल्ली एक डिस्चार्ज और दूसरा चार्ज हो जाएगा, तो दोनों पे चार्ज कितना आ जाएगा, Q by 2, Q by 2, ठीक है। अब चार्ज पता चल गया है, CAPACITANCE पता है, तो जो एनर्जी होगी, अभी अपन से पूछना क्या चाहता था कि how much electrostatic energy is lost in this process. तो पहले इस पर कुछ एनर्जी थी, वो कितनी थी, वो थी हाफ सी we square, तो हाफ इंटू सी, सी कितना है 600, हाफ सी we square वाले फॉर्मूले से हाफ सी इंटू 10 की पावर -12 इंटू 200 का होल स्क्वायर, ये अपनी इनिशियल एनर्जी थी, है ना। तो यू आई मान लेते हैं। और फाइनल एनर्जी कितनी हो गई है अब, तो फाइनल एनर्जी जो आ गई है वो क्या आ गई है कि चार्ज जो है दोनों पे अब आधा आधा हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे अपन एनर्जी का जो फॉर्मूला लगा लेंगे इस CAPACITOR के लिए, वो लगा लेते हैं Q square by 2C वाला। यहाँ पे जो Q है ये अपनी फाइनल एनर्जी होगी, तो यहाँ पे जो Q है वो क्या है, U final, इन दोनों की एनर्जी का सम करना पड़ेगा U final में ना। तो इस पर चार्ज कितना है, तो Q square by 4 charge है इंटू 2C plus इसके पास एनर्जी कितनी है, इसके पास भी उतनी है, तो Q square है 4 इंटू 2C, तो टोटल एनर्जी कितनी है Q square by 4C। और इनिशियली कितनी एनर्जी थी, तो यहाँ पे चार्ज अगर Q वाली मान लें तो हाफ सी we square लगा लो या फिर Q square by 2C वाली लगा लो इक्वेशन, ये थी इनिशियल एनर्जी, ठीक है। तो अब दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो you final, तो अपन से पूछा है how much electrostatic energy is lost, तो एनर्जी जो लॉस्ट हुई है, एनर्जी लॉस्ट जो आ जाएगी वो आ जाएगी, एनर्जी लॉस्ट जो आ जाएगी वो आ जाएगी चेंज इन एनर्जी, तो U final minus U initial कर लेते हैं, है ना। तो यहाँ पे फाइनल एनर्जी कितनी है, Q square by 4C minus Q square by 2C, तो ये कितना आ जाएगा अपना Q square by 4C energy आ रही है, है ना। अब Q को मैं यहाँ पे रख देता हूँ, तो Q की वैल्यू मेरे को पता है और C भी पता है, तो मेरी जो लॉस्ट एनर्जी आ जाएगी ये कितनी आ रही है, चेंज इन एनर्जी कितनी आ रही है मेरी जो लॉस्ट हुई है वो है, Q की वैल्यू क्या है 12 इंटू 10 की पावर -8, तो Q square कितना आ जाएगा 12 इंटू 10 की पावर -8 इंटू ये फिर से डिवाइडेड बाय 4 इंटू C कितना आ जाएगा, तो C है मेरा 600 इंटू 10 की पावर -12, ठीक है। तो यहाँ से 4 3 ज़ा 12, और 12 3 और 600 और 6 2 जा, तो यहाँ पे तो 6 आ रहा है ऊपर, है ना, और डिवाइड में यहाँ 10 की पावर -10 है और ऊपर है 10 की पावर -16, तो यहाँ आ जाएगा 10 की पावर -6 जूल, इतनी एनर्जी लॉस्ट हुई। तो ये मेरा आंसर आ जाएगा। तो 6 इंटू 10 की पावर -6 जूल एनर्जी लॉस्ट हुई है, ठीक है।